आईए देखते हैं दीमक खतम करने की पुराने तरीके पर कुछ समय बाद दीमक की दवा का असर खतम होता है फिर होती है जमीनी दीमक के अतंक की शुरुआत और फिर होती है पैसु की बरबादी क्या आप अपनी एक्सपेंसिफ फ्लोरिंग उखरवा कर फिर से दवा का छिड़काव कर सकते हैं बट नो नीड टू वरी नाव केल्स लाया है वान स्टॉप सॉल्यूशन फॉर टर्माइट्स केल्स टर्माइट ट्रीट्मेंट प्लांट इंलेट हब इंलेट हब डेल्टा हब के लिए एक कनेक्टर का काम करता है ये फलूइट को पंपिंग के द्वारा एक एक करके 8 अलग-अलग हिस्सों में बाढता है डेल्टा हब ये टर्माइट ट्रीट्मेंट प्लांट का सेंट्रल हब है ये फलूइट को 8 अलग-अलग चैनल्स के द्वारा इंलेट हब से anti-termाइट सेल में लेकर जाता है ये डेवाइस फ्लूइड को जमा करता है और फिर उसे बहार निकालता है ये लखड़ी के सबसे पास लगाया चाता है टेल्टा हब में जमा किया हुआ फ्लूइड सबसे पहले पाइप कनेक्टर्स के द्वारा फ्लूइड चैंबर में जाता है और फिर स्मेल केरियर फ्लूइड को छेदो द्वारा बाहर निकालता है। आईए, हम इसकी प्रक्रिया को समझें। आईए.. और हमादाना है आईए, जुशें है आईए, आईए, तो अच्वारा निकालता है आईए, आईए-चार केपल्देग आईए, आईए.. झाल झाल